Hello guys, welcome to this platform eLearnam. GATE life sciences के Chemistry पोर्शन को बहुत ही ज्यादा आसान और स्कोरिंग बनाने के लिए मैं आया हूं आपका Chemistry एजुकेटर Sounak Sinhababu. ये कुछ बातें हैं मेरे बारे में और मैं इन अ नटशेल आपको टू द पॉइंट चीजें बताऊंगा और हम मिलके सीखेंगे Chemistry के इस सब्जेक्ट को और GATE XL के प्रिपरेशन को हर स्टेप पे और भी ज्यादा स्ट्रांग बनाते चलेंगे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। Let's start. Hi, welcome back. मैं फिर से वापस आ गया हूं एक नया कॉन्सेप्ट को सिंप्लीफाई करने के लिए और ये है quantum numbers and electronic configuration. ठीक है, तो सबसे पहले ये पार्ट वन है और यहां हम Quantum नंबर्स के बारे में जो कुछ भी पॉसिबल है, जो कुछ भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो सीखने वाले हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं Quantum नंबर्स का। तो देखिए, अगर मैं बोलूं कि यहां बेसिकली एटॉम, एटॉमिक स्ट्रक्चर में एटम में जब भी हम देखते हैं तो इलेक्ट्रॉन का हम एड्रेस जानना चाहते हैं। ठीक है, तो ये उसी तरीके से, तरीके से है जैसे कि किसी भी इंसान का हम जानना चाहते हैं। ठीक है, किसी भी इंसान का अगर एड्रेस जानना चाहते हैं तो कुछ बेसिक चीजें हम जानना चाहते हैं कि इंसान के ऑब्वियसली कहाँ, किस देश में रहता है, इस दुनिया में किस देश में रहता है, उस देश के किस स्टेट में रहता है, किस स्टेट या सिटी में, सिटी में कौन सा ऑब्वियसली किस वाले एरिया में, किस लोकेलिटी में रहता है और उसमें वो किस घर में रहता है। एनालॉजी पता चल रहा है। इसी तरीके से एटम के लिए भी अगर हम देखें, उसमें हर इलेक्ट्रॉन के लिए Quantum नंबर्स डिफाइन करते हैं हम लोग, उसके आइडेंटिफिकेशन नंबर्स होते हैं ताकि उसको हम आइडेंटिफाई कर सकें। ठीक है, तो आई होप ये एनालॉजी आपको समझ में आया होगा। अब आते हैं हम लोग इंट्रोडक्शन पे। तो बेसिकली क्वांटम, Quantum नंबर्स की अगर मैं बात करूं तो Quantum नंबर्स, ठीक है, ये Quantum नंबर्स आपके चार टाइप के होते हैं और ये चार टाइप्स जो हैं ये कौन-कौन से हैं? ये चार टाइप्स हैं आपके बेसिकली अगर मैं बोलूं प्रिंसिपल, सबके बाद में Quantum number लगा लीजिएगा, प्रिंसिपल Quantum number, फिर एजीमुथल Quantum number, उसके बाद हम बात करते हैं मैग्नेटिक Quantum number के बारे में, और फाइनली आता है स्पिन Quantum number. ठीक है, चारों को हम देखेंगे डिटेल में। तो बेसिकली Quantum नंबर्स करते क्या हैं, इलेक्ट्रॉन का एड्रेस है, यानी अगर आपको Quantum number पता है तो आप बता सकते हो कि वो इलेक्ट्रॉन कहां होगा उस एटम में। जैसे कि हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सुनते रहते हैं ना कि हाँ, जैसे सोडियम है, सोडियम 11 जो होता है उसका क्या होता है electronic configuration, one S two, two S two, two P six, three S one, ऐसा कुछ होता है एग्जैक्टली। तो इसका मतलब क्या है, इससे क्या डिनोट कर रहे हैं कि थ्री एस वन वो जो इलेक्ट्रॉन है उसका, उसके कौन-कौन से Quantum नंबर्स होंगे, उनके चारों Quantum नंबर्स क्या होंगे और उससे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तक पहुंचेंगे कैसे। ये पूरा जर्नी Quantum नंबर्स को सीखे बिना पूरा हो ही नहीं सकता। कुछ बेसिक फैक्ट्स, ठीक है, ये जो तीन क्वांटम नंबर्स होते हैं एन एल एम एल, ठीक है, एम एल इसलिए लिखा जा रहा है क्योंकि वो एल के ऊपर बेस्ड होता है, ये सारे इंटीजर्स हैं। प्रिंसिपल Quantum Number जो कि एन होता है ये कभी जीरो नहीं हो सकता, इसीलिए अलाउड वैल्यूज जो होते हैं वो वन टू थ्री फोर होते हैं। एंगुलर Quantum Number या फिर एजीमुथल Quantum Number जो होता है स्मॉल एल, ये कोई भी इंटीजर हो सकता है जीरो से लेके एन माइनस वन तक, ठीक है। सब कुछ मैं बताऊंगा, अभी बस फैक्ट्स आप एक बार पढ़ लीजिए इसे। मैग्नेटिक Quantum Number जो होता है they can be any integer between minus L and plus L, ठीक है। देख लिया, थोड़ा कम समझ में आया I guess. चलिए अब डिटेल में समझते हैं। आते हैं पहले Quantum Number पे। This is our first quantum number, और फर्स्ट Quantum Number क्या है? Principal quantum number. Principal quantum number is denoted by small n. अगर आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर थोड़ा सा पढ़ा होगा और अगर आपको याद होगा तो ये वही एन है जो आपके एनर्जी लेवल्स को डिनोट करता है, right. So this denotes energy levels, ठीक है। तो किसी भी एटम में एनर्जी लेवल को ये डिनोट करता है, बोर ने दिया था ये, ठीक है। तो, तो जैसा कि आप जानते हैं कि आ, किसी भी एटम में ऑब्वियसली ये आपका न्यूक्लियस होता है, यहां से मैं पूरा नहीं बना रहा हूं, बट जो भी आपके शेल्स होते हैं के एल एम एन, ये तो आपने सुना ही होगा। ये के एल एम एन कैसे होता है? के के लिए n is equal to one, L के लिए n is equal to two, इसके लिए थ्री फोर, यानी ये जो है आपके शेल नंबर को डिनोट करता है, किस शेल में है इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये आपको बता देगा अगर n is equal to one है तो इस वाले पे है, यानी डिफरेंट एनर्जी लेवल्स पे, ठीक है। तो ऐसे आपको रेडियस और जो एनर्जी होता है इलेक्ट्रॉन्स का, उसके लिए भी कुछ फॉर्मूले होते हैं, वो हम अभी यहां पे डिस्कस नहीं कर रहे, ठीक है। अब यहां पे मैं अगर आपको बोलूं कि आपको कभी भी अगर ऐसे लिख दिया गया कि वन एस ऑर्बिटल है, टू एस, थ्री एस, ये जो वन सामने लिखा रहेगा, this is nothing but my principal quantum number. Simply बहुत इजी है, ये हो गया आपका प्रिंसिपल Quantum Number, ये आपके शेल को डिनोट करता है, ठीक है। और ये जो भी आपका n का वैल्यू है, n का वैल्यू जीरो कभी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जीरो अगर n का वैल्यू है वो तो कभी ऑब्वियसली ये क्वांटाइजेशन था ना, बताया गया था कि हाँ ये शेल नंबर है, ये शेल है, ये शेल है, इस तरीके से ऑर्बिट्स जो थे बोर के भाषा में। तो n zero कभी नहीं हो सकता, n का वैल्यू वन से शुरू होके two three four dot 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 infinite number of shells possible होते हैं, ठीक है। n का वैल्यू वन से लेके इंफिनिटी तक जा सकता है। ये हो गया प्रिंसिपल Quantum Number के बारे में जितना हमें जानना चाहिए था। नेक्स्ट आते हैं सेकंड वाले पे जो कि है एजीमुथल Quantum Number. प्रिंसिपल के बाद क्या आता है? सब्सिडियरी। इसे सब्सिडियरी Quantum Number भी बोला जाता है। इसे डिनोट किया जाता है स्मॉल एल के सिंबल से, ठीक है। अब ये है क्या, ठीक है, एजीमुथल Quantum Number किस तरीके से, किस पे बेस्ड होता है? एजीमुथल Quantum Number हमें बताता है, पहली बात बताता किसके बारे में है, ये हमें बताता है सब शेल्स के बारे में, ठीक है, यानी बेसिकली ऑर्बिटल के बारे में। और इसी ऑर्बिटल के बेसिस पे हम कह देते हैं कि ये इस ब्लॉक का है, ठीक है, तो देखते हैं L का जो वैल्यू होता है, हमने पहले स्लाइड में भी देखा था कि ये जो L का जो वैल्यू होता है ये कोई भी इंटीजर वैल्यू होगा, obviously it will be integer value between zero, इसका वैल्यू जीरो हो सकता है, L can be zero, zero to n minus one, यानी एजीमुथल Quantum Number आपके प्रिंसिपल Quantum Number पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो इसका वैल्यू जीरो हो सकता है या फिर n minus one. चलिए जल्दी से एग्जांपल लेके देखते हैं। अगर मैं बोल रहा हूं कि आपका n is equal to one है तो L के पॉसिबल वैल्यूज क्या होंगे? L तब सिर्फ जीरो हो सकता है, क्यों? क्योंकि वन माइनस वन भी तो जीरो ही होगा। तो कभी भी अगर n one है तो L सिर्फ जीरो होगा। ठीक है, अगर n to है तो आपका L का रेंज क्या हो सकता है? जीरो हो सकता है। ठीक है, वन हो सकता है, क्या टू हो सकता है? L can never be equal to n। आपका जो एजीमुथल Quantum Number का वैल्यू है वो प्रिंसिपल Quantum Number के बराबर नहीं हो सकता, वो हमेशा L will be equal to n minus one maximum इतना जा सकता है, मिनिमम जीरो होगा। ठीक है, I hope ये बात आपके दिमाग में ऑलरेडी घुस चुका होगा। अब मैं कुछ बातें बताता हूं। L का वैल्यू अगर जीरो हुआ, L का वैल्यू वन हुआ, L का वैल्यू टू हुआ, L का वैल्यू थ्री हुआ, डॉट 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 बढ़ता ही जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है? L अगर जीरो है तो ये s ऑर्बिटल s को ये डिनोट करता है, ये p को डिनोट करता है, ये d को डिनोट करता है, ये f को डिनोट करता है। Sharp, principal, diffuse, fundamental. Meaning अगर आप नहीं जाने तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको इतना जान के रखना है कि ये होता है इसका, ये सिग्निफाई करता है। तो अगर आपके पास n is equal to one है तो आपके पास L zero ही होगा और उसके लिए सिर्फ और सिर्फ s ऑर्बिटल ही पॉसिबल है, यानी वन s ही पॉसिबल होता है, वन p कभी एग्जिस्ट नहीं करता। पता चल रहा है लॉजिक? इसी तरीके से अगर मैं बताऊं कि अगर आपके पास थ्री डी हो सकता है लेकिन थ्री एफ हो सकता है क्या? क्या थ्री एफ हो सकता है? देखिए थ्री अगर लिखा हुआ है तो n is equal to three है, तो L का मैक्सिमम वैल्यू कितना पॉसिबल है? मैक्सिमम ये जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री कभी भी नहीं हो सकता। और L is equal to three F होता है, इसीलिए three F does not exist, three D exist. अब थर्ड पे आते हैं, थर्ड है हमारा मैग्नेटिक Quantum Number. ठीक है, तो मैग्नेटिक Quantum Number क्या बताता है? मैग्नेटिक Quantum Number को डिनोट कैसे किया जाता है? इसे डिनोट किया जाता है इस सिंबल से, m, और ये L के ऊपर डिपेंडेंट है। समझ में आ रहा है कुछ? देखते हैं, अगर आपके पास L का वैल्यू जीरो है तो आपका जो m है ना, ये बेसिकली रेंज देगा, m will give a range. और ये रेंज क्या होगा? ये कवर करेगा कहां? इसका नेगेटिव से लेके पॉजिटिव तक। अब देखिए जीरो का नेगेटिव पॉजिटिव क्या ही होगा, तो इसीलिए ml जो होगा L is equal to zero के लिए ml का value will be zero only.
ठीक है, अच्छा ये तो इजी है। अगर L is equal to zero है तो आपका ऑर्बिटल क्या है, एस ऑर्बिटल है। एस ऑर्बिटल में अगर आप वो डब्बा वाला डायग्राम बनाते हो, बॉक्स ऑर्बिटल डायग्राम्स, तो आप कैसे दिखाओगे यहाँ पे, तो ये वाले के लिए आपका जो एम एल है ये जीरो होगा। ठीक है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं L is equal to one है तो एम का रेंज क्या हो जाएगा, अब आपको पता चल गया है उसका रेंज क्या हो जाएगा, माइनस वन से लेके जीरो से लेके प्लस वन। आप इसका बॉक्स ऑर्बिटल डायग्राम बना सकते हो जहां पे अलग अलग एम को डिनोट किया जा रहा है। आपको पता है अगर L is equal to one है तो ऑर्बिटल क्या होगा, पी। ये देखिए आपका पी मिल गया। अब एक इसमें से क्या होगा, ये हो जाएगा पी एक्स, पी वाई और पी जेड। ये आपके ऑर्बिटल्स हो गए, ये आपका एस ऑर्बिटल हो गया इस तरीके से। अगर L is equal to two है, जल्दी से, अगर L is equal to two है तो आपका वैल्यू क्या होगा, डी, ये आपका डी ऑर्बिटल हो जाएगा। एम का रेंज क्या होगा, minus two, minus one, zero, plus one, plus two. इतना ही तो आसान है, आप बना दोगे पांच डब्बे, ठीक है, इस तरीके से, और इलेक्ट्रॉन्स को अकॉर्डिंगली आप फिल कर दोगे। उसी तरीके से एफ के लिए भी होगा, मैं सारे यहां पे शो नहीं कर रहा हूं आपको। I hope ये मैग्नेटिक Quantum Number क्या होता है ये भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं आखिरी वाले पे। अब जब घर मैंने पूरा दिखा दिया कैसे है वो बताना है आपको स्पिन Quantum Number. यानी अगर आपका कोई भी ऑर्बिटल है, किसी भी एक ऑर्बिटल में अगर मैं सिर्फ एस ऑर्बिटल की बात करूं तो आप जब इलेक्ट्रॉन्स को फिल करोगे तो इलेक्ट्रॉन्स को इस तरीके से डिनोट करते हो। ठीक है, तो हाँ ये मैं लिख देता हूं कि इसको बहुत बार मैग्नेटिक, इसको मैग्नेटिक स्पिन Quantum Number भी बोला जाता है, एम एस के तौर पे डिनोट किया जाता है या फिर स्मॉल एस से भी डिनोट किया जाता है। यहां पे हम लोग स्मॉल एस से डिनोट करेंगे। ठीक है, तो एस जो है, स्मॉल एस है हमारा, इसका अलग अलग वैल्यू हो सकता है अलग अलग इलेक्ट्रॉन्स के लिए। जैसे ये वाला इलेक्ट्रॉन है, इसको हम लोग आर्बिट्रेरीली मान रहे हैं कि ये जो है ये प्लस हाफ स्पिन है। ठीक है, यानी हम इसे क्लॉकवाइज मान रहे हैं। और वही इसका जो स्पिन है, ये वाला जो इलेक्ट्रॉन का स्पिन है, इसका स्पिन क्या है, माइनस हाफ है, और इसे हम क्या मान रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग चीजों को डील कर रहे हैं, राइट। ये हो गया हमारा स्पिन Quantum Number. किसी भी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स को उस तरीके से डिफाइन कर देते हैं। यहां पे हमें ये ऑब्वियसली एन पे या एल पे या एम पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ये सिर्फ इलेक्ट्रॉन के स्पिन पे डिपेंड कर रहा है और उस पे हम लोग इससे बता देंगे। तो हमें इलेक्ट्रॉन के बारे में बहुत कुछ पता चल गया। देखिए अगर आप पूरे सीक्वेंस में देखें कि आपको ये पता चले कि अच्छा एटम के कौन से शेल में लाई कर रहा है, प्रिंसिपल Quantum Number बता दिया, कौन सा एनर्जी लेवल पे। उसके बाद नेक्स्ट आपका एजिमुथल Quantum Number आपको बता दिया कि वो कहां पे है, कौन सा सबशेल है उसमें, कौन सा ऑर्बिटल है, और कौन से ऑर्बिटल में किस वाले ऑर्बिटल में लाई कर रहा है ये बता दे रहा है आपको मैग्नेटिक Quantum Number. शेप बता रहा है ऑर्बिटल्स का, ठीक है, कि ये डंबल होता है, ये डबल डंबल होता है, ये एस स्फेरिकल होता है। और फाइनली जब आप उसके अंदर भी घुस गए तो वहां पे आपको पता चला कि ये जो आपका आ, आपके जो इलेक्ट्रॉन्स है वो स्पिन उसका क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है, और उस तरीके से आप चीजों को पता कर ले रहे हो, राइट। तो यहाँ हमें एड्रेस पता चल गया इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन के बारे में चारों क्वांटम नंबर्स हम अच्छे से समझ गए, ठीक है। तो अब कुछ चीजें हैं यहाँ पे कि हमें पता करना है, आ, कुछ इस पे क्वेश्चंस बहुत बार आते हैं कि एस अगर आपके पास सबशेल है तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने होंगे, एक होगा, सिंपल, आपके पास एक ही होगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, इंटू टू, ठीक है। अगर आपके पास ऑर्बिटल यहाँ पे एक है तो आपके पास maximum number of orbital, maximum number of electrons हमेशा इंटू टू होंगे, ठीक है। पी के लिए आपने देखा क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स थ्री, और इसीलिए इंटू टू कर देंगे। सिमिलरली डी और एफ के लिए भी आप देख सकते हो, ठीक है। वीडियो पॉज करके आप देख लीजिए एक बार। मैं जल्दी से फिर इस पे आ जाता हूं कि अगर आपके पास शेल है वन, सब शेल वन एस है, इसमें मैक्सिमम कितने आ सकते हैं, मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं और शेल पॉपुलेशन यहाँ पे टू, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे बताओ कि, अ, शेल नंबर टू है अगर, तो सब शेल क्या होंगे उसमें, टू एस होगा और टू पी पॉसिबल होगा। मैक्सिमम आपके पास एस में दो हो सकते हैं, पी में टोटल छह इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, इसीलिए इस तरीके से। सिमिलरली बाकियों के लिए भी आप इसको एक बार खुद से रेफर कर लीजिए, ठीक है, वीडियो को पॉज करके, बहुत ही आसान है। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं एक बार रिवाइज करने के लिए। ये है आपके लिए एक रिवीजन पैकेज जहां पे डायरेक्टली मैं बता रहा हूं प्रिंसिपल Quantum Number है, ये एनर्जी को, अ, डिनोट करता है इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। अ, एन वन टू थ्री वैल्यूज होता है। फिर एन के बेसिस पे हम आगे बढ़ते हैं, एजीमुथल Quantum Number को देखते हैं, सब लेवल पे आ जाते हैं, ठीक है। अ, ये शेप ऑफ ऑर्बिटल को दिखाता है, एंगुलर मोमेंटम को बताता है। इसका जो वैल्यू है हमेशा जीरो से लेके एन माइनस वन तक होगा, and it is limited by n, obviously n को पार नहीं कर सकता और एन का बराबर भी नहीं कर सकता, एन से एक कम होगा, राइट। एंड आते हैं फाइनली मैग्नेटिक Quantum Number पे, वो क्या बताता है, direction of orbital in space किस तरीके से है, और उसका जो वैल्यू है वो एक रेंज है माइनस एल से लेके प्लस एल तक, और ऑब्वियसली एल से लिमिटेड है वो, ठीक है। तो अगर एल जीरो है, एम एल जीरो है, तो एम ये जो स्पिन Quantum Number है ये क्या हो सकता है, plus half minus half. Similarly L one है, यहाँ पे ये अलग अलग वैल्यूज हो सकते हैं। एल जीरो है तो एस, एल वन है तो पी, एल टू है तो डी और एल थ्री है तो एफ। ये सब चीज हमने रिवाइज कर लिया और फाइनली हम आगे इस वाले, अ, डायग्राम, मतलब इस वाले डायग्राम से आगे बढ़ेंगे अगले वीडियो में, जहां पे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को सीख रहे होंगे, ठीक है, क्वांटम नंबर्स के कॉन्सेप्ट के मदद से। तो I hope ये आपके दिमाग में अच्छे से बैठ गया, ठीक है। रिवाइज करते रहिए and see you in the next video. Please like, share and subscribe and happy learning.
एक कदम मंजिल की तरफ बढ़ा तो सही, मंजिल खुद तुझे आवाज दे। जब लगने लगे तकदीर साथ नहीं दे रहा तो समझ लेना मेहनत ही साथ दे। अगर आपका भी सपना है आईआईटी तो जुड़िए eLearnam के स्मार्ट कोर्स के साथ, जो कि लॉन्च हो रहा है फर्स्ट ऑफ नवंबर से। Download the app from Play Store and use the code E L twenty to get the twenty percent discount. Subscribe now.